हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? GK2020 YouTube channel के करंट अफेयर में आपका हार्दिक स्वागत है। यानी कि आज GK2020 की फर्स्ट एनिवर्सरी है। पिछले साल 11 फरवरी 2019 को हमारे इस यूट्यूब चैनल की शुरुआत हुई थी और आज है 11 फरवरी 2020 और इसका एक साल पूरा हुआ है। इसी के अवसर पर आप सभी के ओर से हमें जो प्यार, जो रिस्पॉन्स मिला है, उसी के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। आज का पहला क्वेश्चन है, 9 फरवरी को किस महान संत की जन्म जयंती देश भर में मनाई गई? 9 फरवरी को गुरु रविदास जी की जन्म जयंती देश भर में मनाई गई। और भक्ति आंदोलन से जुड़े हुए कई सारे क्वेश्चन आपकी स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन की एग्जाम हो या यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की एग्जाम हो, तो इसमें इस तरह के क्वेश्चन निकाले जा सकते हैं। तो मैं बात कर रहा हूं भक्ति आंदोलन के इस संत रविदास की। जन्म 14वीं शताब्दी में और वह उत्तरी भारत में भक्ति आंदोलन के संस्थापक थे और वे शांति एवं सद्भाव के प्रबल समर्थक थे। तो यहां आप पढ़ सकते हैं गुरु संत श्री रविदास जी की जन्म जयंती के अवसर पर कोटि कोटि वंदन। और हम बात करते हैं भक्ति आंदोलन से जुड़े इस संत की। तो भक्ति आंदोलन से जुड़े हुए कई सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिए गए हैं। और मैं बात करता हूं राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन में 2008 में इस भक्ति आंदोलन से जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन पूछ लिया गया था। वो क्वेश्चन क्या था? निम्नलिखित में से किसने अपने उपदेशों में समाज एवं परिवार के लिए महिलाओं के महत्व को पहचाना? तो इसका सही आंसर था गुरु नानक। और इसी तरह का भक्ति आंदोलन का एक और question union public service commission 2010 में पूछ लिया गया था। वो क्वेश्चन क्या था? निम्नलिखित में से कौन महानुभाव संप्रदाय का संस्थापक था? तो महानुभाव संप्रदाय का संस्थापक चक्रधर था और वो भी भक्ति आंदोलन से जुड़े हुए थे। तो इसी तरह आपको संत रविदास के बारे में भी याद रखना चाहिए, वो भक्ति आंदोलन से जुड़े हुए एक संत थे। और हमारा यह तरीका आपको अच्छा लगता है दोस्तों तो लाइक करना मत भूलिएगा। दूसरा क्वेश्चन, हाल ही में राष्ट्रीय यूनानी चिकित्सा दिवस कब मनाया गया? तो यूनानी डे यानी कि हर साल मनाया जाता है 11 फरवरी को, और आज ही 11 फरवरी है और आज यूनानी चिकित्सा दिवस मनाया जा रहा है। और इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर है 11 फरवरी यूनानी चिकित्सा दिवस। तो याद रखो किसकी जन्म वर्षगांठ के अवसर पर यह मनाया जाता है। तो यूनानी शोधकर्ता जिसका नाम है हकीम अजमल खान, जो आप यहां इमेज में देख रहे हैं वो है हकीम अजमल खान। उन्हीं की जन्म वर्षगांठ के अवसर पर यह दिवस हर साल मनाया जाता है। तो पहली बार यह यूनानी डे कब मनाया गया था? 11 फरवरी 2017 को पहली बार यह यूनानी डे मनाया गया था और इस साल यह चौथी बार मनाया जा रहा है, 17, 18, 19 और 20। और बात करते हैं यूनानी औषधि प्रणाली की, तो यह एक किस्म की पर्शियन अरबी पारंपरिक औषधि प्रणाली है। चिकित्सा पद्धति का आरंभ किस देश में हुआ है? ग्रीस में, और ग्रीस को यूनान भी कहा जाता है। और यूनान चिकित्सा पद्धति का जनक किसे कहा जाता है? हिप्पोक्रेटस को। और यहां आप देख सकते हैं हिप्पोक्रेटस को यूनान पद्धति का जनक कहा जाता है। और यहां बात आती है इंपॉर्टेंट डे की, तो फरवरी में हमने कौन-कौन से इंपॉर्टेंट डे बताए, मैं यहां आपको सीक्वेंस में बता रहा हूं। सबसे पहले 1 फरवरी को हमने भारतीय तट रक्षक बल का स्थापना दिवस मनाया। उसके बाद आया 2 फरवरी, और 2 फरवरी को हमने विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया। उसको इंग्लिश में पढ़े तो वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया। और इस साल की थीम क्या रखी गई थी? Wetland and biodiversity. उसके बाद आया 4 फरवरी। 4 फरवरी को हमने विश्व कैंसर दिवस मनाया और विश्व कैंसर दिवस की थीम क्या रखी गई थी? I am and I will. इसके बाद आया 6 फरवरी। 6 फरवरी को हमने विश्व स्तर पर महिला जननांग विकृति के खिलाफ अंतरराष्ट्रीय शून्य असहिष्णुता दिवस मनाया। उसके बाद आज ही 11 फरवरी है और 11 फरवरी को हम यूनानी चिकित्सा दिवस के रूप में मनाते हैं। तीसरा क्वेश्चन, हाल ही में रोजगार के बेहतर अवसर उपलब्ध कराने के लिए इंटर्नशिप योजना की घोषणा किसने की? तो रोजगार के बेहतर अवसर उपलब्ध कराने हेतु इंटर्नशिप योजना की शुरुआत की है उत्तर प्रदेश सरकार ने। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है उत्तर प्रदेश। तो इस इंटर्नशिप योजना का उद्देश्य क्या है? 10वीं, 12वीं और स्नातक कक्षाओं के छात्रों को रोजगार के बेहतर अवसर उपलब्ध कराने हेतु इस इंटर्नशिप योजना को लॉन्च किया गया है। और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ। और उन्होंने अपने भाषण में कहा है कि इंटर्नशिप के दौरान प्रत्येक छात्र को हर महीने 2500 रुपए की मानदेय राशि दी जाएगी और इसमें 1500 रुपये केंद्र सरकार की ओर से और 1000 रुपये राज्य सरकार की ओर से होंगे। तो इस योजना के महत्वपूर्ण बात मैंने आपके सामने रखी, लेकिन हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश की। तो उत्तर प्रदेश का गठन कब हुआ? 24 जनवरी 1950 को उत्तर प्रदेश राज्य की स्थापना हुई। और उत्तर प्रदेश की कैपिटल का नाम क्या है? लखनऊ। उत्तर प्रदेश की वर्तमान राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल। और उत्तर प्रदेश के हाल ही के मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ। और उत्तर प्रदेश और भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? सुचेता कृपलानी। और उत्तर प्रदेश का राज्य पशु क्या है? बारहसिंगा। उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी क्या है? सारस। उत्तर प्रदेश का राज्य वृक्ष क्या है? अशोक। उत्तर प्रदेश का राज्य पुष्प क्या है? पलाश। तो इतना याद रखना है आपको दोस्तों उत्तर प्रदेश के बारे में।
चौथा क्वेश्चन, हाल ही में मध्य प्रदेश के इंदौर में हुनर हाट का उद्घाटन किसने किया? तो हुनर हाट का उद्घाटन किया गया है मध्य प्रदेश के राज्यपाल लालजी टंडन द्वारा। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है लालजी टंडन, जिन्होंने हाल ही में इंदौर में हुनर हाट का उद्घाटन किया। तो इसी के साथ हमारे अल्पसंख्यक मामलों के केंद्रीय मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी भी मौजूद थे और यहां आप देख सकते हैं लालजी टंडन को। तो हुनर हाट का आयोजन कब तक किया गया है? 16 फरवरी तक इस हुनर हाट का आयोजन किया गया है मध्य प्रदेश के इंदौर में। तो यह हुनर हाट आखिर है क्या? तो देखिए, जरूरतमंद दस्तकारों और हस्तशिल्पियों को आर्थिक रूप से सशक्त बनाने का एक बड़ा अभियान है और इसमें अल्पसंख्यक समुदाय के दस्तकारों और शिल्पकारों की ओर से बनाई गई पारंपरिक हस्तशिल्प वस्तुओं का प्रदर्शन किया जाता है और इसमें बिक्री की जाती है और इसमें आमदनी प्राप्त करते हैं। और हम बात करते हैं मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश यहां आप तो मैप में देखिए, मध्य प्रदेश है वो किन किन स्टेट से घिरा हुआ है। तो यहां पर है उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ से घिरा हुआ है यह मध्य प्रदेश, जिसकी कैपिटल का नाम क्या है? भोपाल। और कल ही मैंने आपको इसके बारे में बताया था कि भोपाल राजा भोज की नगरी तथा जिलों की नगरी भी कहा जाता है। और मध्य प्रदेश के हाल ही के राज्यपाल लालजी टंडन और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? कमलनाथ। और मध्य प्रदेश के जो राज्य प्रतीक है उसी के बारे में मैं भी बताऊं तो मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी क्या है? दूधराज, जिसे इंग्लिश में बोले तो पैराडाइज फ्लाई कैचर, जो मध्य प्रदेश का राज्य पक्षी है। और मध्य प्रदेश का राजकीय वृक्ष क्या है? बरगद, जो आप यहाँ इमेज में देख सकते हैं। और मध्य प्रदेश का राजकीय पुष्प क्या है? सफेद लिली, वो भी देख सकते हैं। और मध्य प्रदेश का राजकीय पशु क्या है? बारहसिंगा। और आपके स्टेट लेवल की क्लास थ्री के एग्जाम से आपको मध्य प्रदेश के एग्जामिनेशन के बारे में आपको इतना याद रखना होगा। पांचवा क्वेश्चन, हाल ही में प्रकाश जावड़ेकर जी ने किसके जीवन पर आधारित फिल्म का पहला भाग जारी किया? तो हमारे संचार मंत्री प्रकाश जावड़ेकर जी ने डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के जीवन पर आधारित एक फिल्म का पहला भाग जारी किया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। तो याद रखो, प्रकाश जावड़ेकर जी ने यह पहला भाग जारी किया है। तो प्रकाश जावड़ेकर हमारे किस मंत्रालय के मंत्री है? तो सूचना और प्रसारण मंत्री है प्रकाश जावड़ेकर।
और APJ Abdul Kalam the missile man के नाम यह फिल्म हॉलीवुड और तेलुगु फिल्म उद्योग की संयुक्त परियोजना है और इसके द्वारा इसका पहला पार्ट हाल ही में जारी किया गया है। लेकिन जब हमारे बात आती है इस महान साइंटिस्ट एपीजे अब्दुल कलाम की, तो याद रखो एपीजे अब्दुल कलाम का पूरा नाम क्या है? इसका पूरा नाम है अबुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम, जिसे हम मिसाइल मैन के नाम से भी जानते हैं। और अब्दुल कलाम भारत देश के ग्यारहवें राष्ट्रपति थे और कलाम ऐसे तीसरे राष्ट्रपति हैं जिन्हें भारत रत्न का सम्मान राष्ट्रपति बनने से पूर्व ही प्राप्त हुआ हो। और अन्य दो राष्ट्रपति कौन-कौन? सर्वपल्ली राधाकृष्णन और डॉक्टर जाकिर हुसैन। और देखिए दोस्तों, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की एक बायोग्राफी है, तो वो इसका नाम है विंग्स ऑफ फायर, जो 1999 में प्रकाशित हुई। तो भारत के पूर्व राष्ट्रपति अब्दुल कलाम की आत्मकथा का नाम क्या है? Wings of fire. और जब हम बात करते हैं इस हमारे महान राष्ट्रपति एवं साइंटिस्ट डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को, तो हम GK 2020 की ओर से शत शत नमन करते हैं। लेकिन इनसे जुड़ा हुआ एक मोस्ट कोट है, वो मुझे बहुत पसंद आता है, वो मैं आज आपके सामने पढ़ रहा हूं। अब्दुल कलाम जी ने कहा था कि सपने वो नहीं होते जो आप सोने के बाद देखते हैं, सपने वो होते हैं जो आपको सोने नहीं देते। और दोस्तों, आपको यदि गवर्नमेंट जॉब पानी है तो आपको इसी सपने को साकार करना होगा। छठा क्वेश्चन, हाल ही में गिरिराज किशोर का निधन हो गया, वे किस भाषा के सुप्रसिद्ध साहित्यकार थे? तो गिरिराज किशोर, जिसका हाल ही में 83 साल की आयु में निधन हो गया है, वो एक हिंदी भाषा के प्रसिद्ध साहित्यकार थे। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, हिंदी के साहित्यकार। तो गिरिराज किशोर के बारे में मैं आपको बता दूं, देश का चौथा सर्वोच्च सम्मान पद्मश्री उन्हें पहला गिरमिटिया उपन्यास पर दिया गया था, जो गांधी जी के अफ्रीकी प्रवास को लेकर लिखा था। और उन्हें इस पुरस्कार से 2007 में तत्कालीन हमारे राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने सम्मानित किया था। तो यहां आप देख सकते हैं गिरिराज को, गिरिराज किशोर को वर्ष 2000 में व्यास सम्मान मिला था और वे 83 वर्ष के थे, जिसका हाल ही में निधन हो गया है। और याद रखिएगा, पहला गिरमिटिया नामक जो उपन्यास है वो किसने लिखा है? हमारे गिरिराज जी ने यह लिखा है। सातवां क्वेश्चन, हाल ही में देश में आने वाले सभी यात्रियों की कोरोना वायरस संबंधी जांच करने की घोषणा किसने की है?
पहले जो चाइना से यात्री आते थे उसी की ही जांच की जाती थी, लेकिन अब डिसीजन लिया गया है कि कोई भी यदि यात्री अपने देश में आता है तो उसकी जांच की जाएगी, और ऐसा डिसीजन लिया है बांग्लादेश ने। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है बांग्लादेश। और जब बात आती है बांग्लादेश की, तो बांग्लादेश से जुड़ा हुआ एक और क्वेश्चन मैंने आपको कुछ सप्ताह पहले बताया था कि भारत किस देश में फिल्म सिटी की स्थापना में सहयोग देगा। तो हमारे इस प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर और इसी के समवयस्क, इस दोनों के बीच यह समझौता हुआ बांग्लादेश के सामने। ठीक है दोस्तों, और बात करते हैं बांग्लादेश की, तो पहले तो आप मैप में देखिए, यहां पर स्थित है बांग्लादेश। बांग्लादेश की कैपिटल का नाम है ढाका और बांग्लादेश की करेंसी का नाम क्या है? टका। बांग्लादेश की वर्तमान प्राइम मिनिस्टर कौन है? शेख हसीना। और बांग्लादेश के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? अब्दुल हामिद। आठवां क्वेश्चन, हाल ही में किस देश की उपराष्ट्रपति तीन दिन की भारतीय यात्रा पर नई दिल्ली पहुंची? जी हां, एक देश की उपराष्ट्रपति जो हाल ही में भारत के दौरे पर है और वो वियतनाम की उपराष्ट्रपति है, और इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी वियतनाम, जो आज ये नई दिल्ली पहुंच रही है। तो हम बात करते हैं उस कंट्री की और इस देश के उपराष्ट्रपति की। तो वियतनाम की उपराष्ट्रपति का नाम क्या है? जिसका नाम है डेंग थाई गोक। क्या नाम है? डेंग थाई गोक। वो हाल ही में भारत की आधिकारिक यात्रा पर है। तो वे उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू के साथ शिष्टमंडल स्तर की वार्ता करेंगी और यात्रा के दौरान दोनों देशों के बीच सीधी विमान सेवा की घोषणा की जाएगी बुधवार को, और उनका बिहार बोधगया जाने का भी कार्यक्रम है और वो हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से भी मिलेगी। तो नाम याद रखिएगा डेंग थाई गोक, वो वियतनाम के एक उपराष्ट्रपति है जो हाल ही में आज दिल्ली पहुंच रही है। और जब बात करते हैं वियतनाम की, तो एक और क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है कि 2020 में 17वें आसियान शिखर सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो वो आयोजन किया जा रहा है वियतनाम में। आसियान शिखर सम्मेलन का आयोजन वियतनाम में। और जब बात करते हैं वियतनाम की, तो पहले तो आप यहां मैप में देखिए, यह जो कंट्री है वो है वियतनाम, और वियतनाम के अगल बगल में कंबोडिया, थाईलैंड, चाइना जैसे देश स्थित है। और वियतनाम की कैपिटल का नाम क्या है? हनोई। वियतनाम के राष्ट्रपति का नाम क्या है? तो यहां पर आप देख सकते हैं इमेज में ग्नू एक फू त्रोंग। क्या नाम है? ग्नू एक फू थ्रोंग, जो वियतनाम के वर्तमान राष्ट्रपति है। और वियतनाम के प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या है? तो आप यहां इमेज में देख सकते हैं यूएन तंग जुंग, वो है वियतनाम के प्राइम मिनिस्टर। और वियतनाम की करेंसी का नाम क्या है? दोंग। और याद रखिएगा वियतनाम का प्रमुख धर्म क्या है? बौद्ध धर्म। और तकरीबन वियतनाम की जनसंख्या का 85% हिस्सा है वो बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ है।
नौवां क्वेश्चन, 350 करोड़ रुपए की लागत से 15 एकड़ में फॉरेंसिक एवं पुलिस विश्वविद्यालय किस राज्य में बनेगा? तो वो भी उत्तर प्रदेश में बनेगा। कहां पर? उत्तर प्रदेश में। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, उत्तर प्रदेश में 15 एकड़ में फॉरेंसिक एवं पुलिस विश्वविद्यालय बनेगा। तो यह बात कही है योगी आदित्यनाथ जी ने। तो देखिए, उत्तर प्रदेश में फॉरेंसिक एवं पुलिस विश्वविद्यालय कहां बनेगा? तो लखनऊ के बिजनौर क्षेत्र में यह बनेगा। और इसका हेतु क्या है? फॉरेंसिक एक्सपर्ट तैयार करना। और एमएससी इन फॉरेंसिक साइंस 2 वर्ष और 4 सेमेस्टर का पूर्णकालिक पाठ्यक्रम होगा और वह इस पुलिस यूनिवर्सिटी में शुरू किया जाएगा। और यह बात कही है योगी आदित्यनाथ जी ने। और मैंने उत्तर प्रदेश के बारे में हाल ही में आपको बताया है, इसीलिए हम यहां फिर से नहीं चर्चा कर रहे हैं। दसवां क्वेश्चन, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 8 फरवरी 2020 को किस पूर्व राष्ट्रपति को उनकी जयंती पर श्रद्धांजलि अर्पित की? तो 8 फरवरी को हमारे डॉक्टर जाकिर हुसैन जी की जन्म जयंती थी और इस अवसर पर हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने इसे पुष्प अर्पित करते हुए श्रद्धांजलि अर्पित की। तो हम बात करते हैं हमारे भारत देश के तीसरे राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन की, जो आप यहां इमेज में देख सकते हैं। तो डॉक्टर जाकिर हुसैन का जन्म 8 फरवरी अठारह सौ सत्तानवे को तेलंगाना के हैदराबाद में हुआ और स्वतंत्रता सेनानी एवं भारत के तीसरे राष्ट्रपति तथा प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति भी थे डॉक्टर जाकिर हुसैन, जिनका कार्यकाल 13 मई 1967 से लेकर 3 मई उन्नीस सौ उनहत्तर तक का था। और याद रखो, उन्नीस सौ तिरसठ में भारत रत्न पुरस्कार से भी डॉक्टर जाकिर हुसैन को सम्मानित किया गया था। ग्यारहवां क्वेश्चन, हाल ही में सुर्खियों में रहे एक भारत श्रेष्ठ भारत अभियान के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही है? तो इसी तरह योजना से जुड़े हुए कई सारे क्वेश्चन हमारी क्लास 1 2 के एग्जाम में आते हैं। तो देखिए, अनेकता में एकता की भावना का एक अनूठा कार्यक्रम है एक भारत श्रेष्ठ भारत, जो इस मंथ की 28 फरवरी तक जारी रहेगा और वो 18 दिन तक चलने वाला है एक भारत श्रेष्ठ भारत अभियान। तो यह क्या है, किसने शुरुआत की है? तो पहले तो आप इस लोगों को देखिए, एक भारत श्रेष्ठ भारत। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने देश की एकता, अखंडता और संस्कृति को कायम रखने के मकसद से 31 अक्टूबर 2015 को, यानी कि राष्ट्रीय एकता दिवस के मौके पर यानी कि सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की जन्म जयंती के अवसर पर एक भारत श्रेष्ठ भारत की शुरुआत की थी। कब? 31 अक्टूबर 2015 को। और एक भारत श्रेष्ठ भारत योजना के तहत सांस्कृतिक आदान प्रदान को बढ़ावा देने के लिए दो अलग-अलग राज्यों को जोड़ीदार बनाया गया है, जैसा कि दिल्ली को सिक्किम से जोड़ा गया है और गुजरात को छत्तीसगढ़ से जोड़ा गया है। तो इसी तरह का दो पैर बनाकर दोनों की संस्कृति, भोजन इत्यादि के बारे में अवगत कराने हेतु यह एक भारत श्रेष्ठ भारत योजना लॉन्च की गई है। बारहवां क्वेश्चन, दिल्ली विधानसभा चुनाव 2020 में कितने परसेंट मतदान हुआ? तो वो 62.59% का मतदान हाल ही में संपन्न हुआ है दिल्ली में चुनाव, और इसका नतीजा आज ही आने वाला है। और सभी एग्जिट पोल बता रहे हैं कि इसमें आम आदमी पार्टी जीत रही है। तो हम बात करते हैं इस एग्जिट पोल की। तो तकरीबन तकरीबन 9 एग्जिट पोल सामने आए हैं और 9 में से 9 में आम आदमी पार्टी जीतती हुई नजर आती है। और इसमें यह मैजिक फिगर पार करना है 36 के आंकड़े को। और यह जो 9 इस तरह के एग्जिट पोल सामने आए हैं और इसी में आम आदमी पार्टी है वो किसी में भी 36 से कम नहीं आंका गया है, यानी कि सभी एग्जिट पोल बता रहे हैं कि आम आदमी पार्टी जीत रही है। और पिछले चुनाव की बात करें तो 2013 में देखें तो आम आदमी पार्टी ने 28 सीटें हासिल की थी, पूर्ण बहुमत हासिल नहीं कर पाई थी। लेकिन 2015 में फिर से चुनाव हुआ और इसमें तकरीबन 67, 70 में से 70 में से 67 सीटों पर जीत हासिल की और दिल्ली में सरकार बन गई थी आम आदमी पार्टी की। तो आज शाम तक इसके चुनाव के नतीजे हमारे सामने होंगे और शायद अरविंद केजरीवाल इसमें दोबारा मुख्यमंत्री बन सकते हैं। तेरहवां क्वेश्चन, हाल ही में अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप किसने जीता? तो अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप 2020 का आयोजन दक्षिण अफ्रीका में किया गया था और इसमें भारत और बांग्लादेश दोनों फाइनल में आमने सामने भिड़े और भारत को हराकर बांग्लादेश इसमें चैंपियन हुआ है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी। और यहां आप इस खुशी को इजहार करती हुई बांग्लादेश की क्रिकेट टीम, तो बांग्लादेश ने अंडर 19 2020 क्रिकेट वर्ल्ड कप जीत लिया है और रविवार को फाइनल में उसने भारत को 3 विकेट से हरा दिया। बांग्लादेश ने पहली बार अंडर 19 वर्ल्ड कप पर कब्जा जमाया है और यह बांग्लादेश के क्रिकेट इतिहास में पहला वर्ल्ड कप का खिताब है। और इसकी कप्तानी कौन कर रहे थे? अकबर अली। और इसलिए आपको इस कप्तान का नाम भी याद रखना होगा। और हम पहुंचते हैं कल के वीडियो के क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में रिलीज हुई फिल्म शिकारा किस आधार पर बनी है? तो शिकारा नामक जो फिल्म है वो कश्मीर पंडितों के पलायन के आधार पर बनी है, जो हाल ही में सुर्खियों में है और इसलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, कश्मीरी पंडितों से जुड़ी हुई है यह शिकारा फिल्म। और आप सभी को सही आंसर देने के लिए कॉन्ग्रेचुलेशन। और आज के वीडियो का क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। तो आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की सरकार ने मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना लॉन्च की है? चार स्टेट के नाम यहां स्क्रीन पर है और उसी में से आपको चॉइस करना है कि मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना किस राज्य की सरकार ने लॉन्च की है और आंसर देना है नीचे कमेंट बॉक्स में। तो दोस्तों आप सभी को सही आंसर देने के लिए यहां फिर से मैं बोलना चाहूंगा, और कल का वीडियो ध्यान से देखा है तो आपको आंसर पता ही होगा। और हमारा जब एक साल करंट अफेयर के वीडियो में पूरा हुआ है तो आप सभी को मैं फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि हमारी चैनल को ज्यादा से ज्यादा लोगों को इस वीडियो की लिंक शेयर करें और अन्य फ्रेंड्स को भी सब्सक्राइब करने के लिए बोले, क्योंकि क्वालिटी की दृष्टि से तो लाजवाब है ही, लेकिन यहाँ जो एक साल तक के लिए आपने यह करंट अफेयर का वीडियो देख लिया है तो आपका सोचने का तरीका ही चेंज हो जाएगा। ठीक है ना दोस्तों? तो कल फिर मिलेंगे नए करंट अफेयर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।